तो से लेखते हैं 12 number, there are 12 points in a plane, the number of straight line joining by any two of them, when three of them are collinear, देखिए, total 12 points है किसी plane पर, तो 12 points में से, अगर दो point को join करेंगे, तो एक line रो होगा, दो point को join करेंगे, तो चलिए, तो total 12 C2 lines होगे, लेकिन जब कि इसमें कहा रहा कि 3 collinear points है, तो जो 3 collinear points होगे, उनसे सिर्फ एक ह लाइन रो हो चाएगा, तो इसमें से हम लोग को 3, अगर point दिये हो, तो उसमें से कितने line draw कर सकते हैं, उसको पहले subject करना होगा, और उसके जगा पे एक line को ले लेना होगा, चुकि वो 3 point को लिए है, तो उनसे सिर्फ एक ही line pass कर सकता है, यह न हो जाएगा, जी, तो चलिए यह 2L C2 का, objective है तो objective जैसा बनाओ, भाई में 2 का factorial और इंटू में 2L minus 2 का factorial, 3C2 3 होगा, प्लस का 1, चलिए यहां देखिए, 12 इंटू में 11, इंटू में 10 का factorial, भाई में आपका 2 का factorial 2, और इंटू में 10 का factorial, और minus का 2, यह इससे कट जाएगा 6 टैंपिवर को, 66 में से 2 को सब् टिक करेंगे, 64 आ जाएगा, यानि कि C नम्मर इसका answer हो जाएगा, को सब्सक्रा नम से 2 को सब्सक्राइगा,